नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है invest right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में भी डिस्कस करने वाला हूं आप ही लोगों के द्वारा जो कमेंट्स मुझे भेजे जा रहे हैं उन्हीं के बारे में। तो वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव। देखिए, अगर आप लोगों ने कमेंट मुझे नहीं भी किया है तो भी वीडियो आपके बहुत काम आएगी। हो सकता है कि आपके मन में भी कोई उलझन चल रही हो investment को लेकर, लेकिन आप कमेंट ना कर पाए हो। तो वीडियो को देखिएगा, काफ़ी हद तक mutual fund के बारे में आपको काफ़ी कुछ सीखने को यहाँ से मिलेगा और आप अच्छी तरह से अपने पैसे को मैनेज करना यहाँ से सीखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, एंटरटेनमेंट के लिए तो यूट्यूब भरा पड़ा है, लेकिन थोड़ा सा समय निकाल के इस तरह की वीडियोस को आप लोग ज़रूर देखा कीजिए। ये आपको काफ़ी कुछ सिखाती हैं चीज़ें, डिसिप्लिन में कैसे हमें निवेश करना चाहिए, कैसे हम अपनी financial planning कर सकते हैं, बहुत कुछ हमें यहाँ से सीखने को मिलता है। थोड़ा सा इंटरेस्ट आपको इन चीज़ों की तरफ ज़रूर रखना चाहिए। चलिए फिलहाल स्टार्ट करते हैं, लेते हैं अपना पहला कमेंट। ये कमेंट मुझे किया है मैम ने किया है, सर मेरा नाम आरती है, मेरे पास अभी छः लाख हैं, मैं बेटी की शादी पंद्रह साल बाद करूंगी तो कौन से फंड में कितना पैसा डाल दूं? और आपकी वीडियो मुझे मोटिवेट करती है मैम, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ रिप्लाई। देखिए मैम, आपके पास छः लाख रुपए हैं, पंद्रह साल के लिए आपको लमसम करना है। पहली बात तो आप बिल्कुल ध्यान से ये चीज़ समझिए कि पैसा आप mutual fund में निवेश कर रही हैं। मैम देखिए, जो पैसा mutual fund में निवेश करते हैं पैसे पर रिस्क ज़रूर रहेगा, क्योंकि पैसा हमारा स्टॉक मार्केट में निवेश किया जाएगा। अब पंद्रह साल का निवेश है तो इक्विटी mutual funds में ही हमें निवेश करना चाहिए, क्योंकि लंबे समय में हमें रिटर्न्स अच्छे मिले हैं, जैसा कि हमने पास्ट में देखा है। लेकिन पास्ट के रिटर्न्स फ्यूचर के रिटर्न्स की गारंटी नहीं हो सकते, ये भी हमें चीज़ ज़रूर ध्यान में रखनी है। देखिए, अगर आप थोड़ा रिस्क लेने के लिए तैयार हैं, क्योंकि देखिए अगर पैसा बढ़ाना है तो रिस्क तो हमें लेना पड़ेगा, फिर चाहे आप पैसे को प्रॉपर्टी में निवेश करें या कहीं और निवेश करें या mutual fund में निवेश करें, रिस्क तो रहता है। अगर आप mutual fund के रिस्क लेने के लिए तैयार हैं इसको, बाकी mutual fund के किस प्लान में कितना रिस्क है, कौन सी कैटेगरी कितनी रिस्की है, इसके लिए आप मेरी बाकी वीडियोस को भी देखिएगा, मैंने काफ़ी कुछ डिटेल में बताया हुआ है। फिलहाल बात करूं अगर आपके पैसे छः लाख रुपए जो आपको निवेश करने हैं, देखिए अगर आप बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते, वैसे तो काफ़ी रिस्की mutual funds भी अवेलेबल हैं यहाँ, आप क्या कीजिए, इंडेक्स फंड में निवेश कीजिए। इंडेक्स फंड में एक बेनिफिट तो इंडेक्स फंड का आपको ये मिलेगा कि यहाँ आपको एक्सपेंस रेशो बहुत कम देना होगा। अब इंडेक्स फंड के किस प्लान में आपको निवेश करना चाहिए, आपको next fifty, next fifty index fund, Nifty next fifty के नाम से इंडेक्स फंड आपको मिलेंगे। पंद्रह साल की ड्यूरेशन है, रिस्क भी कम रहेगा, रिटर्न्स भी ठीक है, आप इनको देख लीजिएगा। सारा पैसा मत निवेश कीजिएगा क्योंकि हमारी ड्यूरेशन देखिए बहुत अच्छी है, पंद्रह साल की है। कुछ पैसा आप मिड कैप में रखिएगा, मिड कैप में आप इस तरह से भी कर सकते हैं कि दो लाख रुपए आपने निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में डाल दिए, दो लाख रुपए आपने मिड कैप में डाल दिए, बाकी के जो दो लाख बचे आपने फ्लेक्सी कैप में डाल दीजिए। देखिए, यहाँ मैंने स्मॉल कैप को कंसीडर नहीं किया है, उसके पीछे भी रीज़न है। देखिए, सभी की रिस्क लेने की क्षमता अलग-अलग होती है। अब आपको बेटी की शादी के लिए निवेश करना है पैसा, तो थोड़ा सा कोशिश कर रहा हूँ कि रिस्क आपको कम से कम मिले। देखिए, ये पोर्टफोलियो आपको ओवरऑल अगर पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स भी दे देता है तो भी आपका पैसा अच्छा खासा ग्रो हो जाएगा। इसके लिए भी कैलकुलेटर का यूज़ कर लेते हैं। चलिए, यहाँ हम लोग लमसम कैलकुलेटर पर बात करेंगे। लमसम कैलकुलेटर, चलिए सर्च करते हैं लमसम कैलकुलेटर। देखिए, यहाँ जो हमारा निवेश है वो छः लाख रुपए का है, छः लाख रुपए का निवेश है। आपकी जो ड्यूरेशन है पंद्रह साल की है और रिटर्न्स बहुत ज़्यादा नहीं, पंद्रह पर ही कैलकुलेशन कर रहे हैं कि अगर हमें ओवरऑल पोर्टफोलियो में पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स भी मिल गए तो छः लाख रुपए की जो वैल्यू है लगभग लगभग अड़तालीस लाख रुपए तक आपको देखने को मिल सकती है। बाकी रिटर्न्स बढ़ेंगे, पैसा आपका और भी ज़्यादा बढ़ सकता है, रिटर्न्स घटेंगे तो पैसा घट भी सकता है। हर एक सिचुएशन के लिए तैयार ज़रूर रहिएगा। चलिए देखिए, डरा नहीं रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि जो भी चीज़ें हैं एक्चुअली आपके सामने मैं उनको दिखाता रहूँ। आगे बढ़ते हैं। गुड मॉर्निंग सर, मेरा एक क्वेश्चन है, मैंने मोतीलाल ओसवाल मिड कैप में एसआईपी स्टार्ट की है, अब मुझे कभी भी करेक्शन के टाइम में लमसम का मौका मिलता है तो इसी फंड में कर सकता हूं क्या? बिल्कुल सर, कोई दिक्कत नहीं है। जिस फंड में आपने एसआईपी की हुई है उसमें आप लमसम भी कर सकते हैं। अगर आपको वो फंड अच्छा लग रहा है, रिटर्न्स अच्छे हैं, करेक्शन का टाइम आता है, बिल्कुल आप लमसम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। Sir, I am with age of forty, I have making portfolio fifteen K for fifteen years, please suggest about my portfolio. ठीक है, पंद्रह हज़ार रुपये महीना का आप निवेश करना चाहते हैं अगले पंद्रह साल के लिए। देखिए, आपके स्मॉल कैप में तीन हज़ार, निपॉन इंडिया स्मॉल कैप दो हज़ार, यानी कि स्मॉल कैप आपका पाँच हज़ार हो गया, मिड कैप हो गया आपका दो हज़ार, लार्ज कैप में तीन हज़ार है, फ्लेक्सी कैप में तीन हज़ार है। सर, फ्लेक्सी कैप आपने कौन सा फंड लिया है ये इसमें आपने मुझे नहीं लिखा है। बाकी निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड में दो हज़ार है। देखिए, आपने बहुत सही पोर्टफोलियो बनाया क्योंकि लार्ज कैप में एलोकेशन आपका मुझे काफ़ी बढ़िया दिख रहा है। स्मॉल कैप में भी आपने पाँच हज़ार रुपये रख दिए हैं, एक आपने मिड कैप भी ले लिया है। फ्लेक्सी कैप लेने से भी थोड़ा लार्ज कैप में एलोकेशन बढ़ता है। निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड भी आपने रखा है, बहुत सही है सर, कोई दिक्कत नहीं है। सजेशन की बात करूं वैसे तो सही है, लेकिन अगर आप और निवेश बढ़ाना चाहते हैं, हज़ार दो हज़ार जो भी आप बढ़ाना चाहें, आप यहाँ क्या कीजिएगा, एक थीमेटिक ऐड कर लीजिएगा। जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग फंड है हमारा, मैन्युफैक्चरिंग को रख लीजिए, उसमें काफ़ी सारे सेक्टर्स कवर होते हैं, अगले पंद्रह साल के लिए ठीक रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐड कीजिएगा, अच्छा रहेगा। बाकी इसको भी चलाएंगे तो दिक्कत यहाँ भी कोई नहीं आएगी। अगला सवाल, Hello sir, I am watching your videos day and this my second question because you don't reply me again for the same reason. I create an account, Groww app, everything is okay now to invest, but the main reason is when I want to invest in SIP, the Groww app shows that your account is temporarily blocked. What this means? देखिए, आप निवेश करने की कोशिश कर रहे हैं ग्रो ऐप के थ्रू, लेकिन टेम्पररी ब्लॉक्ड दिखा रहा है वो आपके अकाउंट को। इसके लिए ग्रो टीम से आप एक बार बात कीजिएगा। जो भी है, देखिए अब ग्रो ऐप के बारे में मैं बहुत ज़्यादा डीप मैं नहीं बता सकता हूँ, क्योंकि मेरा कोई कोलेब्रेशन नहीं है किसी भी ऐसी कंपनी के साथ, तो मैं इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा जाता नहीं हूँ। आपको देख लीजिए, नहीं सही लग रहा है आप किसी और ऐप के थ्रू निवेश कर लीजिए। ग्रो से ही करना है तो टीम है उनकी, वहाँ पर कस्टमर सपोर्ट आपको मिल जाएगा, आप उनसे एक बार बात कीजिएगा, वो आपको इसमें हेल्प ज़रूर करेंगे। आगे बढ़ते हैं। दिनेश शर्मा जी का कमेंट है, लमसम के बारे में नेक्स्ट वीडियो में पाँच लाख रुपए इनको निवेश करना है दस साल के लिए। देखिए सर, लमसम दस साल के लिए आपको करना है, काफ़ी अच्छी ड्यूरेशन है। डिपेंड करेगा रिस्क टॉलरेंस आपकी कैसी है, जैसा कि मैंने अभी भी डिस्कस किया था। ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं, थोड़ा सा आप स्मॉल कैप की तरफ बढ़ सकते हैं, कम रिस्क लेना चाहते हैं थोड़ा इंडेक्स फंड में आप जा सकते हैं। बाकी पाँच लाख रुपए हैं आपके दस साल के लिए, आप कोशिश कीजिएगा, ड्यूरेशन बहुत ज़्यादा नहीं है तो स्मॉल कैप से तो आप थोड़ा सा बचिएगा। आप क्या कर सकते हैं, मिड कैप में डाल सकते हैं कुछ पैसा, कुछ पैसा आप लार्ज कैप में डाल दीजिएगा, जैसे कि निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में, ये अच्छी कैटेगरी है लंबे समय के लिए। और अगर थोड़ा सा आप बैलेंस इसको रखना चाहते हैं, एक देखिए दस साल के लिए चलिए बना ही देते हैं पाँच लाख रुपए का। आप क्या कर सकते हैं, एक कैटेगरी है large and mid cap, large and mid, इसमें आप कुछ पैसा डाल सकते हैं दस साल के लिए। ये कैटेगरी आपके लिए काफ़ी ठीक रहेगी। एक आप निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी को रख लीजिएगा, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी, और एक आप रख लीजिए फ्लेक्सी कैप। इन तीन जगह पैसे को बांट दीजिए, बस आपका पैसा काफ़ी सारे सेक्टर्स को कवर कर लेगा, काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड वो पैसा हो जाएगा। रिटर्न्स भी आपको ठीक ठाक मिलेंगे, रिस्क भी आपका घटेगा। अगला सवाल है sir, S B I energy opportunities fund कैसा है, इस फंड के बारे में बताइए। देखिए इसके बारे में वीडियो वैसे मैं बना चुका हूँ। एक थीमेटिक फंड है, एनर्जी के सेक्टर में ही आपके पैसे को निवेश करेगा। जो कंपनियां एनर्जी सेक्टर में काम कर रही हैं, सीधा सीधा इसका मतलब यही है कि आपका पैसा उन्हीं कंपनियों के स्टॉक्स में निवेश किया जाएगा। अब आप देख लीजिए, वैसे तो एनर्जी के सेक्टर पर गवर्नमेंट का भी काफ़ी फोकस है, काफ़ी फ्यूचर ब्राइट इस सेक्टर का देखने को मिल रहा है। लमसम आप कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, रिटर्न्स आपको अच्छे मिलने की पूरी उम्मीद है यहाँ से। बाकी फ्यूचर में क्या होगा वो देखेंगे, लेकिन अभी तक ये जो सेक्टर है ये काफ़ी बढ़िया है। एसबीआई का फंड है, एसबीआई के जो भी एनएफओ हैं काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। आप थोड़ा लंबे समय के लिए अगर रुक सकते हैं तो निवेश करके छोड़ दीजिए, आपको रिटर्न्स ठीक ठाक यहाँ से मिलने के पूरे चांसेस हैं। बाकी वीडियो की अगर बात है, डिटेल वीडियो आप देख सकते हैं। बाकी मेरा एक दूसरा चैनल भी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें भी काफ़ी सारे जो फंड्स हैं उनकी डिटेल वीडियो मैं धीरे धीरे बना रहा हूँ, आप उसको जाकर देखिएगा, काफ़ी सारे वीडियोज़ आपको वहाँ भी देखने को मिल जाएंगे।
आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, हेलो सर गुड इवनिंग, मेरा नाम वेद प्रकाश है, मेरी एज फोर्टी ईयर्स है, मैं आपको दस दिन से मैसेज कर रहा हूँ सर, उसके लिए सॉरी। मोतीलाल ओसवाल डिफेंस फंड में चालीस हज़ार, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल एनर्जी फंड में तीस हज़ार, दो लमसम इन्होंने किए हैं। बाकी निपॉन इंडिया स्मॉल कैप में एक हज़ार की एसआईपी, कैनरा रोबिको में एक हज़ार की SIP, Motilal Oswal mid cap में एक हज़ार की SIP, Parag Parikh flexi cap में एक हज़ार की एसआईपी। ठीक है सर, एसआईपी का जो आपका अमाउंट है फोर्टी की एज के हिसाब से आपने जो स्मॉल कैप रखा है वो रखा है एक हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार आपका स्मॉल कैप है, मिड कैप एक हज़ार, एक फ्लेक्सी कैप भी है आपके पास। ठीक है सर, पोर्टफोलियो ठीक है, आप इसको चलाइए क्योंकि ड्यूरेशन आपकी ठीक ठाक है, फंड्स भी आपके अच्छे हैं। बाकी लमसम के बारे में मैं कहना चाहूँगा, आपने जो दोनों लिए हैं ना, दोनों ही आपने थीमेटिक ले लिए हैं। अगर देखिए रिस्क टॉलरेंस ठीक ठाक है, आप इतना रिस्क लेने के लिए तैयार हैं तो ठीक है। अगर थोड़ा रिस्क घटाना चाहते हैं, अभी निवेश आपने नहीं किया है, तो आप दोनों में से किसी एक को रख लीजिए, क्योंकि हमारे पोर्टफोलियो में थीमेटिक बहुत ज़्यादा भी नहीं होने चाहिए। एक रख लीजिए, एक थोड़ा सा सेफ साइड डाल दीजिए, जैसे कि आज मैं बात कर ही रहा हूँ इंडेक्स फंड के बारे में, तो उसमें डाल दीजिए, या फिर लार्ज एंड मिड कैप में डाल दीजिए, कम से कम कुछ पैसा एक थोड़ा सा सेफ साइड आपका रहेगा तो ठीक रहेगा। बाकी आपने जो ये एसआईपी के लिए लिए हैं प्लान्स, ये भी ठीक है, इनको लंबे समय चलाएंगे, ठीक रहेंगे। बाकी आपने जो Tata A I life insurance Fortune Pro लिया है, इसके बारे में मैं आपको कुछ बता नहीं पाऊंगा, ये इसके बारे में मैं बात करता ही नहीं हूँ। इस तरह के जो प्लान्स ये कंपनियां लॉन्च करती हैं तो उसको आप देख लीजिएगा। सर मेरे पोर्टफोलियो में करंट एक्स आई आई आर जो रिटर्न्स है four point one three three percent दिखा रहा है, मेरा पोर्टफोलियो रिटर्न्स ठीक हो रहा है सर, प्लीज़ रिप्लाई मी। देखिए एक्स आई आर आर जो रिटर्न्स हैं अगर आपको अच्छे दिख रहे हैं, ये आपके पोर्टफोलियो की परफॉर्मेंस को ही दिखाता है कि परफॉर्मेंस हमारी कैसी चल रही है। देखिए रिटर्न्स हमें दो तरह के शो होते हैं, C A G R compounding annual growth returns, ये भी आपको देखने को मिलते हैं, और X I R R returns भी आपको देखने को मिलते हैं। दो तरह के रिटर्न्स आपको देखने को मिलते हैं। तो ये आपकी जो परफॉर्मेंस है उसको दिखा रहा है। अगर ये पॉजिटिव हैं तो आपके रिटर्न्स अच्छे चल रहे हैं, पॉजिटिव रिटर्न्स आपको मिल रहे हैं। जितने ज़्यादा होंगे रिटर्न्स उतने अच्छे मिलेंगे। तो ये कोई ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, आपके रिटर्न्स ठीक ठाक है, आप कंटिन्यू अपने investment को कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये अगला सर है, sir please reply, young person के लिए पोर्टफोलियो बताइए, 26 की एज है, अगले 25 से 30 साल तक निवेश करना है, पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी, बहुत लंबी ड्यूरेशन के लिए निवेश कर रहे हैं, पाँच हज़ार की एसआईपी है। आप क्या कीजिएगा, स्मॉल कैप रखिएगा, ज़रूर रखिएगा, दो स्मॉल कैप पंद्रह सौ रुपये महीना के, पंद्रह सौ पर मंथ के दो स्मॉल कैप आप डाल दीजिए, दो, यानी कि आपका निवेश हो जाएगा कितना, तीन हज़ार रुपये महीना का। दो स्मॉल कैप आपने रख दिए। अब आप इसमें क्या कीजिएगा, बाकी बचते हैं आपके पास दो हज़ार रुपये, उनमें से आप एक यहाँ पर एक हज़ार रुपये महीना का मिड कैप डाल दीजिएगा।
मिड कैप, क्योंकि आपकी ड्यूरेशन बढ़िया है। अब हो गए आपके चार हज़ार रुपये। बाकी का जो एक हज़ार बचता है, चाहे तो फ्लेक्सी कैप ले लीजिए, फ्लेक्सी कैप भी सर बढ़िया रहेगा, चाहे तो आप कोई थीमेटिक ऐड कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा रिस्की बनाना चाहते हैं तो थीमेटिक डाल दीजिए, रिस्की में कम रिस्की रखना चाहते हैं तो फ्लेक्सी कैप डाल दीजिएगा। पाँच हज़ार रुपये का बढ़िया पोर्टफोलियो बन जाएगा। लॉन्ग टर्म में आपको रिटर्न्स बहुत शानदार ये बनाकर दे सकता है। देखिए स्मॉल कैप के रिटर्न्स बहुत शानदार हैं, मिड कैप के रिटर्न्स शानदार हैं। आप किसी फ्लेक्सी कैप को रखते हैं वहाँ भी सत्रह अट्ठारह परसेंट के रिटर्न्स मिल जाते हैं। पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी क्या कर सकती है? एसआईपी कैलकुलेटर पर मैं एक बार आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा, आपको शायद ये चीज़ें अच्छी लगें। चलिए एसआईपी कैलकुलेटर, तीस साल के लिए पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी तो इतने ज़बरदस्त रिटर्न्स आपको बनाकर दे सकती है कि आप हैरान रह जाएंगे। पाँच हज़ार का निवेश है, एक्सपेक्टेड रिटर्न्स बहुत ज़्यादा नहीं, सत्रह परसेंट भी अगर मिल जाते हैं, फिक्स तो नहीं है, हो सकता है ज़्यादा मिले, हो सकता है कम मिले। मैं सत्रह इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा रिस्की पोर्टफोलियो हमने बनाया है, स्मॉल कैप में निवेश हमारा ठीक ठाक है। सही रिटर्न्स मिलते रहे तो सत्रह से भी बहुत ज़्यादा मिलेंगे। कैलकुलेट करते हैं, तीस साल के लिए जो निवेश हम कर रहे हैं, टोटल निवेश होगा अट्ठारह लाख का और लगभग चार करोड़ रुपए की वैल्यू आपको देखने को मिल सकती है। यानी कि सिर्फ पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी भी आपको चार करोड़ रुपए तक फ्यूचर में बनाकर दे सकती है। ज़रूरत है कंटिन्यू निवेश करने की, डिसिप्लिन में निवेश कीजिए, लंबे समय तक निवेश कीजिए, अच्छे रिटर्न्स mutual fund ने पास्ट में भी अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। तो दोस्तों ये कुछ कमेंट्स थे जो आज की वीडियो के लिए मैंने पिक किए थे। उम्मीद करता हूँ कि सभी के जो टॉपिक्स हैं वो क्लियर हुए होंगे। फिर भी कोई कंफ्यूजन बाकी हो आप मुझे फिर से कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूँगा। बाकी दोस्तों एक बात और मैं कहना चाहूँगा, रिकमेंडेशन ये नहीं है, केवल एजुकेशनल पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है, क्योंकि mutual fund का जो भी निवेश है बाजार जोखिमों के अधीन होता है, इसलिए जब भी निवेश करें अपने रिस्क टॉलरेंस को ज़रूर देखें। बाकी वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।